बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे से होंगे। आज हम क्लास फिफ्थ का चैप्टर इलेवन पढ़ेंगे, चावल की रोटियाँ। अब इसके पात्र देख लेते हैं कौन कौन है इसमें। इसमें एक लड़का है कोको, आठ साल का एक बर्मी लड़का, कुछ मोटा। नीनी, नौ साल का बर्मी लड़का, कोको का दोस्त। तिनसु, आठ साल का बर्मी लड़का, कोको का दोस्त। मिमी, सात साल की बर्मी लड़की, कोको की दोस्त। उबातुन, जनता की दुकान का प्रबंधक, इसका अभिनय कोई लंबे कद का लड़का नकली मूछें और चश्मा लगाकर कर सकता है। एक सादा कमरा, दीवारों पर बांस की चटाइयाँ, एक दीवार के सहारे रखी अलमारी, अलमारी के ऊपर एक रेडियो, चाय की केतली, कुछ कप और खाली गुलाबी फूलदान रखा है। कमरे के बीच फर्श पर एक चटाई बिछी है जिसके ऊपर कम ऊंचाई वाली गोल मेज रखी है। दो दरवाजे, एक दरवाज़ा पीछे की ओर खुलता है और दूसरा एक किनारे की ओर। पंछियों के चहचहाने के साथ साथ पर्दा उठता है। दूर कहीं मुर्गा बांग देता है, कुत्ता भौंकता है, कहीं प्रार्थना की घंटियां बजती हैं। कोको आता है, जम्हाई लेकर अपने को सीधा करता है। कोको, माता पिता धान लगाने खेतों में चले गए। धान क्या होता है? जो हम चावल बोते हैं उसको धान कहते हैं। जब तक माँ खाना बनाने के लिए लौटकर नहीं आती, मुझे घर की देखभाल करनी है। हम्म, देखता हूँ माँ ने नाश्ते में मेरे लिए क्या बनाकर रखा है। वह अलमारी की तरफ जाता है, उसे खोलकर देखता है। एक तश्तरी निकालकर देखता है कि चावल की चार रोटियां हैं। वह होठों पर जीभ फेरता और मुस्कुराता है। अब कोको को बहुत पसंद थी चावल की रोटियां। कोको, आहा, मजा आ गया, चावल की रोटियां मेरी मनपसंद चीज़। वह पेट मलता हुआ रोटियों को मेज पर रखता है और बैठ जाता है। कोको, आज तो डट कर नाश्ता होगा। वह एक रोटी उठाकर मुंह में डालने लगता है, तभी कोई दरवाजे पर दस्तक देता है। नीनी, कोको, ए कोको, दरवाज़ा खोलो, मैं हूँ नीनी। कोको, गजब हो गया, यह तो भुक्कड़ नीनी है, उसकी नज़र में रोटियां पड़ी तो ज़रूर मांगेगा, मैं इन्हें छिपा देता हूँ। नीनी, दरवाज़ा खोलो कोको, तुम क्या कर रहे हो, इतनी देर लगा दी। कोको, मैं इन्हें कहाँ छिपाऊँ, कहाँ छिपाऊँ। रेडियो की तरफ देखकर, मैं तश्तरी को रेडियो के पीछे छिपा दूंगा। जोर से, अभी आता हूँ को नीनी, जरा रुको। कोको, आओ नीनी, अंदर आ जाओ। नीनी अंदर आता है। नीनी, दरवाज़ा खोलने में इतनी देर क्यों लगाई? कोको, कुछ खास नहीं, मैंने अभी अभी नाश्ता किया और मुंह धोने लगा था। बोलो, सुबह सुबह कैसे आना हुआ?
नीनी, क्या? यह मत कहना कि तुम भूल गए थे। परीक्षा के बारे में रेडियो पर खास सूचना आने वाली है। कोको, लेकिन तुम्हारे घर भी तो रेडियो है। नीनी, वह खराब है, इसलिए सोचा तुम्हारे रेडियो पर सुनूँगा। नीनी गोल मेज के पास बैठ जाता है। नीनी, रेडियो उठाकर यहीं ले आओ ताकि हम आराम से लेटे लेटे सुन सकें। कोको, नीनी, हमारे रेडियो में भी कुछ खराबी है। नीनी, आओ कोशिश करके देखें, मैं उठाकर ले आता हूँ। नीनी अलमारी की तरफ़ जाने लगता है। कोको, नहीं नहीं नीनी, इसे मत छूना, छुओगे तो करंट लगेगा। नीनी रुक जाता है। नीनी, मैंने तो इसे छू ही लिया था भाई, मैं वह खबर ज़रूर सुनना चाहता हूँ। तिनसु के घर जाता हूँ, तुम आओगे? कोको, नहीं। अच्छा फिर मिलेंगे। नीनी तेज़ी से बाहर निकल जाता है। कोको गहरी सांस लेकर, बाल बाल बच्चे, अब चलकर नाश्ता किया जाए, मेरे पेट में चूहे दौड़ने लगे। कोको तश्तरी उठाकर मेज के पास आता है। एक रोटी उठाकर खाने लगता है, तभी दरवाजे पर दस्तक सुनाई देती है। कोको तश्तरी नीचे रखकर, जाने अब कौन आ टपका। मीमी, कोको दरवाज़ा खोलो, मैं हूँ मीमी। मीमी, कोको, बाप रे, यह तो मीमी है, उसे चावल की रोटियाँ मेरी तरह बहुत अच्छी लगती हैं और वह हमेशा भूखी होती है। मुझे रोटियाँ छिपा देनी चाहिए, लेकिन कहाँ? वह तो कुछ खाने की चीज़ ढूँढने के लिए सारे कमरे की तलाशी लेगी। मीमी फिर दरवाज़ा खटखटाकर, कोको दरवाज़ा खोलो ना, इतनी देर क्यों लगा रहे हो? कोको, कहाँ छिपाऊं कहाँ छिपाऊं, कमरे के चारों तरफ़ देखकर ठीक इस फूलदान के अंदर छिपा देता हूँ। मतलब उसको अपनी रोटियाँ छिपाने की क्या ज़रूरत थी, शेयर भी तो कर सकता था ना, लेकिन उसको बहुत पसंद थी। कोको फूलदान में तश्तरी रखकर दरवाज़ा खोलता है। मिमी कागज़ में लिपटा बंडल उठाए कमरे में आती है। मिमी, दरवाज़ा खोलने में इतनी देर क्यों कर दी? कोको, मैंने अभी अभी नाश्ता किया था और मुँह धोने लगा था, आओ बैठो। कोको और मिमी मिमी मेज के इर्द गिर्द बैठते हैं। मिमी, मुझे अभी अभी तुम्हारे माता पिता मिले। तुम्हारी माताजी ने कहा कि तुम्हारे लिए चावल की कुछ रोटियाँ रखी हैं। मैंने सोचा, कोको, चावल की रोटियाँ? हाँ थी तो, लेकिन मैंने सब खा ली। मिमी, एक भी नहीं बची? कोको, सॉरी मिमी, मैंने सब खा ली। हाथ से पेट को मलते हुए, पेट एकदम भर गया है, लगता है आज तो दोपहर का खाना भी नहीं खाया जाएगा। मिमी, बहुत बुरी बात, मेरी माँ ने केले के पापड़ बनाए थे, मैंने सोचा तुम्हारे साथ बांटकर खाऊँगी। मैं चार पापड़ लाई हूँ, दो तुम्हारे लिए दो अपने लिए। सोचा था तुम्हारी चावल की रोटियाँ और मोटे पापड़ दोनों का बढ़िया नाश्ता रहेगा। मिमी कागज का बंडल खोलती है और पापड़ निकालती है।
वह उन्हें एक तश्तरी में डालकर मेज पर रखती है। मिमी गर्मा गर्म है और स्वादिष्ट भी। तुम्हारी भी क्या बदकिस्मती है कि तुम्हारा पेट बिल्कुल भरा हुआ है और तुम कुछ भी नहीं खा सकते। कोको पापड़ देखकर होठों पर जीभ फेरकर, स्वैगत, मैंने बड़ी गलती कर दी जो उसे बताया कि मेरा पेट भरा हुआ है, लेकिन मैं समझता हूँ कि वह चारों पापड़ तो खा ही नहीं सकती, शायद दो मेरे लिए छोड़ दे। मिमी एक पापड़ उठाकर, क्या इन्हें निगलने के लिए चाय है? को हाँ हाँ अलमारी पर है, मैं ले आता हूँ। कोको चाय की केतली और दो कप उठा लाता है। मिमी एक कप में चाय डालती है। मिमी, तुम तो चाय पियोगी नहीं, पेट भरा होगा तुम्हारा। कोको, स्वागत, मेरा पेट भूख से गुड़गुड़ कर रहा है, भगवान करे मिमी कोई गुड़गुड़ सुनाई ना दे। मिमी पापड़ खाते हुए, यह कैसी आवाज़ है? कोको, आवाज़? कैसी आवाज़? मिमी, हल्की सी गड़गड़ाने की आवाज़, यह फिर हुई, सुना तुमने? कोको, यह हमारे घर में चूहा घुसा है, यही वही वह आवाज़ करता है। दरवाजे पे दस्तक। कोको, कौन? तिनसु, मैं हूँ तिनसु। कोको उठने लगता है। मिमी, तुम बैठे रहो, आराम करो, तुम्हारा पेट बहुत भरा हुआ है, मैं खोलती हूँ। मिमी दरवाज़ा खोलती है। तिनसु गेंदे के फूलों का गुच्छा लिए आता है। तिनसु, आहा मिमी भी आई है। मिमी, आओ तिनसु। तिनसु मेज के पास जाकर, हेलो कोको, क्या बात है, तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है क्या? कोको, हेलो तिनसु। मिमी और तिनसु मेज के पास बैठते हैं। मिमी तिनसु से, वह ठीक है, बस नाश्ते में चावल की रोटियां ज़्यादा खा ली हैं। तिनसु केले के पापड़ों की तरफ देखकर, आहा केले के पापड़। मिमी, मैं कोको के लिए भी लाई थी, ले आई थी, चू, लेकिन चूंकि उसका पेट एकदम भरा हुआ है, तुम इन्हें ख़त्म करने में मेरी मदद करो। तिनसु, नेकी और पूछ पूछ, तुम्हारी माँ गांव में सबसे बढ़िया पापड़ बनाती हैं। तिनसु एक पापड़ उठाकर खाने लगता है। मिमी उसके लिए एक कप में चाय डालती है। मिमी कप देकर, यह लो चाय के साथ खाओ। तिनसु चाय की चुस्की लेकर होठों पर जीभ फिराकर, बहुत बढ़िया चाय है, मेरी खुश किस्मती जो इस वक्त यहाँ आ गया। कोको, स्वागत, तुम्हारी खुशकिस्मती और मेरी बदकिस्मती। मिमी और तिनसु एक एक पापड़ खा लेते हैं और मिमी दूसरा उठाती है। मिमी, यह लो तिनसु, एक और खाओ। तिनसु, नहीं मेरे लिए तो एक ही काफ़ी है। मिमी, आधा तो ले लो, दूसरा आधा मैं खा लूंगी, एक कोको के लिए रहा, शाम को खा लेगा। तिनसु, तुम जोर डालती हो तो ले लेता हूँ। कोको, स्वागत, चलो एक तो मेरे लिए छोड़ रहे हैं, मैं भूख से मरा जा रहा हूँ। तिनसु, यह कैसी आवाज़ है? मिमी, यहाँ एक बड़ा चूहा घुस आया है।
कोको कहता है, ये वही यह आवाज़ करता है। तिनसु, ऐसा लगा कि किसी का पेट भूख से गुड़गुड़ा रहा है। तिनसु और मिमी पापड़ खत्म करते हैं। मिमी अच्छा ये फूल कैसे हैं? तिनसु, ओहो, मैं तो भूल ही गया था। मेरी माँ ने कहा है कि कोको की माँ ने कल दुकान से एक फूलदान खरीदा था। उन्होंने यह फूल उस फूलदान में रखने के लिए भेजे हैं। इधर उधर देखता है, उसे उसे अलमारी के ऊपर फूलदान दिखाई देता है। वह रहा फूलदान अलमारी पर। मिमी, मुझे दो, मैं इन्हें फूलदान में रख आती हूँ। तिनसु उनके, उसके हाथ में फूल देता है, वह उठने लगती है। कोको, नहीं नहीं मिमी मिमी तुमने तो मुझे डरा ही दिया। क्या बात है? कोको, ये फूल ये फूल, मेरी माँ को इस फूल से एलर्जी है। जब भी वह यह फूल देखती है उनके जिस्म में फुंसियाँ निकल आती हैं। तिनसु, ओहो, मुझे इस बात का पता नहीं था। खैर, मैं इन फूलों को वापस ले जाऊंगा। कोको चैन की सांस लेकर, स्वागत, मुझे अपनी रोटियों को बचाने के लिए कितने झूठ बोलने पड़ेंगे। अब वो कितने झूठ बोल रहा है? उसने अपने सभी दोस्तों से झूठ बोला अपनी चावल की रोटियां, है ना, बचाने के लिए। अब फिर से दरवाजे पर दस्तक हुई, यानी कि किसी ने नॉक किया। कोको, कौन? उबातुन, मैं हूँ दुकान का मैनेजर उबातुन। मिमी कोको से, तुम मत उठो कोको, मैं खोलती हूँ दरवाज़ा। जोर से, अभी आई उबातुन चाचा। उबातुन नीला फूलदान लिए आता है। उबातुन, हेलो बच्चों, मेज की तरफ देखकर, लगता है छोटी मोटी पार्टी चल रही है। मिमी, आओ चाचा आओ। उबातुन मेज के पास बैठ जाता है। मिमी, चाय लेंगे आप? उबातुन, कोई ऐतराज़ नहीं, बहुत बहुत शुक्रिया। मिमी अलमारी की तरफ जाकर कप ले आती है और चाय डालकर उबातुन को देती है। उबातुन कप से चुस्की लेकर, क्या मज़ेदार चाय है, खुशबूदार ताजगी लाने वाली। तिनसु, चाचा आपने नाश्ता कर लिया है? उबातुन, अभी किया नहीं, मैं सोच रहा था किसी चाय की दुकान पर रुककर कर लूँगा। मिमी, चाय की दुकान पर जाने की क्या ज़रूरत, आप ये यह पापड़ ले सकते हैं। अब तो गया है ना कोको, तो गया। कोको को चावल के पापड़ कितने प, उसके केले के पापड़ कितने पसंद है ना, लेकिन वो बचा हुआ पापड़ मिमी ने किसको दे दिया? उबातुन को। उबातुन, लेकिन मैं तुम में से किसी का हिस्सा नहीं मारना चाहता। तिनसु, कोई बात नहीं चाचा, हम सबके पेट तो भर गए हैं, उंगली से गले को छूता है। उबातुन, बहुत बहुत शुक्रिया। अरे यह कैसी आवाज़ है? तिनसु, यह चूहे की आवाज़ है, अक्सर यह आवाज़ करता है। उबातुन, मुझे लगा किसी का पेट भूख से कुलबुला रहा है। उबातुन पापड़ उठाकर खाने लगता है।
उबातुन, कोको, तुम आज बहुत चुप हो, तबीयत तो ठीक है? कोको, कुछ नहीं चाचा, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। मिमी, उसका पेट बहुत भरा हुआ है, नाश्ता बहुत डट कर किया है। उबातुन पापड़ खत्म करके हाथ से मुंह पोंछता है। उबातुन, कोको, तुम्हारी माँ हमारी दुकान से एक फूलदान लाई थी, इधर उधर देखकर, हाँ वह रहा। को, कोको, क्यों, फूलदान का क्या करना है? उबातुन, तुम्हारी माँ ने नीला फूलदान मांगा था, उस वक्त मेरे पास वह रंग नहीं था, इसलिए वह गुलाबी ही ले आई। उनके जाने के बाद मुझे एक नीला फूलदान मिल गया, मैं उसे बदलने आया हूँ। उबातुन अलमारी के पास जाकर गुलाबी फूलदान उठा लेता है और उसकी जगह नीला फूलदान रख देता है। उबातुन कोको से, मुझे यकीन है तुम्हारी माँ नीला फूलदान देखेंगी तो बहुत खुश होंगी। अब मैं चलूँगा, शुक्रिया और गुड बाय। मिमी और तिनसु, गुड बाय चाचा। कोको, गुड बाय चाचा स्वागत और गुड बाय मेरे चावल की रोटियां। देखा कोको ने अपनी चावल की रोटियां बचाने के लिए क्या क्या किया, लेकिन लास्ट में क्या हुआ, उसको चावल की रोटियां नहीं मिली। एक झूठ को छिपाने के लिए उसको कई झूठ बोलने पड़े। लेकिन बच्चों, झूठ बोलना बहुत गलत है, झूठ कभी नहीं बोलना चाहिए, हमेशा सच बोलना चाहिए। ठीक है, आ, इस स्टोरी को आप अच्छे से रीड करना and stay home, stay safe. Okay, bye.